राधे कृष्णा, Unnati Krishna Boutique में मैं आपका स्वागत करती हूँ। आज की वीडियो में हम बनाना सीखेंगे नौ नंबर के लड्डू गोपाल जी की ड्रेस और आठ नंबर की राधा रानी की ड्रेस। तो ये ड्रेस मैं आपको पहना के दिखा रही हूँ किस तरीके से ये ड्रेस पहनाई जाएगी और इस ड्रेस को बनाना बहुत आसान है, आसान तरीके से बन जाएगी। अगर आपको ये दोनों ड्रेस पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। आशा करती हूँ वीडियो को एक बार आप पूरा ज़रूर देखें। ये दोनों ड्रेस एक जैसी ऑर्डर के लिए तैयार हो रही हैं। तो चलिए हम ये ड्रेस दोनों तैयार कर लेते हैं। ये देखिए, ये दोनों ड्रेस बनाने के लिए मैंने ये साड़ी खरीदी है, इसमें से हम ड्रेस बनाएंगे। ये देखिए, नीचे की साइड से ये वीविंग वाली कढ़ाई हो रही है। ये देखिए, ये बॉर्डर ले लिया है हमने ड्रेस में। अब हम इसकी लंबाई चौड़ाई देख लेते हैं कितनी ली है हमने। इस ड्रेस के लिए मैंने चौड़ाई नौ इंची रखी है, लंबाई मैंने चौंसठ इंच ली है। ये ये देखिए, साढ़े चौंसठ इंची मैंने लंबाई रखी है, लेकिन ये हम इसको चौंसठ ही रखेंगे। ये देखिए, ये देखिए मैंने ड्रेस के कपड़े को सीधा रखा हुआ है। अब मैंने उसके ऊपर अस्तर रख दिया है। मैं इस कपड़े के ही बराबर अस्तर की लंबाई चौड़ाई रखूंगी। ये देखिए, अब हम इसके ऊपर तीनों साइड में सिलाई कर देंगे। ये देखिए, मैंने तीनों साइड में सिलाई कर ली है इसके ऊपर और सीधा करने के बाद एक ऊपर सिलाई कर दी है। अब हम इसकी प्लेटें बनाएंगे। ये देखिए, मैं आज आपको प्लेटें हमें कैसे डालनी है नाप के दिखा देती हूँ। ये देखिए, पहले हम एक छोटा सा निशान लगाएंगे, दो पॉइंट का पहले हम एक निशान लगा लेंगे। फिर उसके बाद जो हमने दो पॉइंट का निशान लगाया है उस पर टेप को रखेंगे और फिर हम ढाई इंची पर निशान लगाएंगे और एक उसी के पास में पौने तीन इंची पर निशान लगाएंगे। इसी तरीके से हमें पूरी पट्टी पर निशान लगाना है। ये देखिए, एक निशान ढाई इंची ढाई इंची पर लगा रही हूँ, एक पौने तीन इंची पर।
ये देखिए मैंने निशान लगा लिए। अब मैं आपको दिखाऊंगी हमें प्लेट कैसे डालनी है। ये देखिए ये पहला निशान है। अब हम ढाई इंची वाले निशान को उठाएंगे प्लेट के लिए। अब पहले निशान पे हम उसको रख देंगे। अब फिर से हम पहले निशान को उठाएंगे, जो पौने तीन इंची वाला निशान है उसके ऊपर हम इस प्लेट को रखेंगे। ये देखिए इसी तरीके से हमें पूरी प्लेट डालनी है और कमर एकदम परफेक्ट बनके तैयार होगी इस तरीके से। ये आठ नंबर की राधा रानी की ड्रेस है जो बना रही हूँ मैं, बता रही हूँ आपको। इसकी मुझे साढ़े आठ इंची चौड़ाई चाहिए कमर की, तो उतनी ही तैयार होगी, देखना आप। ये देखिए नीचे के घेरे की गुलाई एकदम सही बैठी है, इसी का हमें ध्यान रखना है। नीचे से प्लेट हमारी एकदम बराबर होनी चाहिए ताकि हमारे लहंगे की और ड्रेस की गुलाई एकदम सही से आए। मैं आपको कमर नाप के बता रही हूँ। ये देखिए साढ़े आठ इंची की कमर की गुलाई बैठी है। मैंने आपको बताया था साढ़े आठ इंच की कमर की गुलाई चाहिए मुझे। और ये देखिए ये नौ नंबर के लड्डू गोपाल जी की कमर की गुलाई है नौ इंची। अब हम इसमें कमर पट्टी लगाएंगे। ये देखिए कमर पट्टी के लिए मैंने ये कपड़ा ले लिया है। इसकी लंबाई चौड़ाई देख लेते हैं। इसकी लंबाई साढ़े ग्यारह इंची है, चौड़ाई साढ़े तीन इंची है। हम इसको फोल्ड करेंगे सीधा ही और एक सिलाई कर लेंगे। ये देखिए मैंने उल्टा रख लिया है ड्रेस को। मैं उल्टी साइड से ही हमेशा कमर पट्टी लगाती हूँ। ये देखिए इस तरीके से हम कमर पट्टी को रखेंगे डबल करके और सिलाई कर लेंगे। ये देखिए दोनों में मुझे इसी तरीके से कमर पट्टी लगानी है, तो चलिए मैं लगा के फिर दिखाती हूँ आपको। ये देखिए मैंने कमर पट्टी लगा ली है दोनों ड्रेस में, और कमर पट्टी लगाने के बाद सीधी साइड में सीधा करके डोरी रखे उस पर सिलाई भी कर ली है। ये देखिए अब हम इन दोनों के लिए चोली बनाएंगे, सादा सिंपल। ये देखिए मैंने पहले अस्तर रखा, फिर उसके ऊपर चोली के लिए जो कपड़ा लिया मैंने वो रखा है। इस कपड़े की चौड़ाई मैंने साढ़े चार इंची रखी है, लंबाई इसकी मैंने बाईस इंची रखी है। अब हम इस कपड़े को फोल्ड करेंगे अस्तर के सहित और एक इस पे सीधी सिलाई कर लेंगे। ये देखिए मैंने सिलाई कर ली है इसके ऊपर। अब हम इसको फोल्ड करेंगे।
ये देखिए मैंने फोल्ड कर लिया है और इसको हम बीच में से कट कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें इसको कट करना है। अब हम ये देखिए मैंने इसको कट कर लिया है। अब हम इसको सीधा करेंगे। तो चलिए मैं सीधा कर लेती हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आगे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। तो चलिए हम बना लेते हैं इसको। ये देखिए मैंने पट्टियों को सीधा कर लिया है, दोनों पट्टियों को। अब हम इसको क्रॉस करके रखेंगे पट्टियों को। ये देखिए यहाँ से हम सिलाई करेंगे एक और एक इधर से सिलाई करेंगे। ये देखिए मैंने इसको पट्टी को पहले ही सिल के रखा है, एक चोली बना के रख ली है, मैंने आपको दिखा दी है। अब हम इसको जो हमने ड्रेस बनाई है, घेरा बनाया है, उसमें अटैच करेंगे। तो हम किस तरीके से अटैच करेंगे चलिए देख लेते हैं। मैंने घेरे को फोल्ड कर लिया है। अब हम इस कमर पट्टी पे बीच में निशान लगाएंगे इस तरीके से। मैंने इस निशान लगा लिया है। अब हम चोली के ऊपर भी एक निशान लगाएंगे। ये देखिए मैंने बीच से चोली को फोल्ड कर लिया है। इस तरीके से हम निशान लगाएंगे। ये देखिए हमें निशान से निशान को मिलाना है। ये देखिए हमने चोली को घेरे के नीचे की साइड में रख लिया है। अब हम देख लेंगे हमें सिलाई से कितना नीचे रखना है, कितना हमें इस पट्टी को मार्जिन में रखना है। और फिर हम ऊपर की साइड में एक निशान लगा लेंगे इस तरीके से। निशान से ये हमें फ़ायदा है कि ना तो हमारी चोली ऊपर को जाएगी ना नीचे को जाएगी। ये देखिए मैंने चोली को अटैच कर लिया है, सिल लिया है। ये देखिए सिलने के बाद कितनी सुंदर लग रही है ये ड्रेस। मैंने दोनों ड्रेसों को तैयार कर लिया। ये एक कलर की ड्रेस है, दोनों बनी है, इसलिए मैंने दोनों एक साथ में दिखा दिए हैं। ये दोनों एक जैसी सिली हैं, कटिंग सिलाई वगैरह सब कुछ एक जैसा है, सिर्फ इनकी कमर छोटी और बड़ी है और कोई अंतर नहीं है। ये देखिए हमारे लड्डू गोपाल की और एक राधा रानी की दोनों ड्रेस। अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें। राधे कृष्णा।